हैं और जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं इस चैनल पे पहली बार आए हैं, सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देंगे और शेयर ज़रूर कर देंगे। तो आज का पहला वर्ड है डिस एरे। तो ये जो डिस वर्ड होता है ना, डिस हो गया, मिस हो गया, अन हो गया, इन हो गया, ये सारे के सारे प्रीफिक्सेस होते हैं जो नेगेटिव टोन के होते हैं, मतलब ये कहीं ना कहीं कुछ गलत चीज को बता रहे होते हैं। तो डिस एरे, डिस एरे का मीनिंग क्या हो गया, चीजें सही से ऑर्गेनाइज्ड नहीं है, डिसऑर्डर की स्टेज है। डिसऑर्डर की स्टेज का मतलब क्या है, बहुत ज्यादा हल्ला गुल्ला है, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। जैसे पार्लियामेंट में जनरली जब भी आपने देखा होगा कभी कभी डिसएरे की स्टेट आ जाती है, लोग एक दूसरे के ऊपर चीख रहे होते हैं, चिल्ला रहे होते हैं, कोई किसी की सुन नहीं रहा होता। देखिए उसको क्या बोलते हैं, डिसएरे। केओस, पैंडेमोनियम। पैंडेमोनियम कैसे याद कर सकते हो, पैन, पैन रूट वर्ड का मीनिंग होता है all, demon, demon means devil, तो कोई ऐसी जगह जहां पे लगे कि सारे राक्षस एक साथ आ गए, उसको क्या बोलेंगे, पैंडेमोनियम। मतलब बहुत कंफ्यूजन है, सब एक दूसरे पे चीख रहे हैं, मार रहे हैं, चिल्ला रहे हैं। टर्मोइल उथल पुथल है, ट्यूमुल्ट उथल पुथल है, मतलब कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा। एंटोनिम्स, ट्रैंक्विलिटी है, शांति है, पीस है, स्टेबिलिटी है, शांति है, हार्मनी है, शांति है। एक और वर्ड होता है सेरेनिटी, इसका मीनिंग भी क्या होता है, शांति है। तो the house was in complete disarray, house पूरा का पूरा केओस में था, डिसऑर्डर था पार्टी के बाद, मतलब कुछ भी चीज अपनी सही जगह नहीं थी। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया, नाउन है भाई ये शब्द। अगला वर्ड है टार्निश करना। टार्निश करने का मतलब होता है आप किसी चीज को खराब कर रहे हो, उसने उसकी इमेज को टार्निश कर दिया। तुम कभी कोशिश मत करना मेरी इमेज को टार्निश करने की, मतलब खराब कर देना, कलंकित कर देना, स्पॉइल कर देना, टेंट कर देना। मार पे डबल स्टार मार्क करो, बहुत बार एग्जाम्स में आ चुका है। कोरोड कर देना मीन्स खराब कर देना। एंटोनिम्स आपने पॉलिश कर दिया और अच्छा बना दिया, प्रिस्टीन बना दिया, प्रिस्टीन का मतलब कि और पवित्र बना दिया, क्लीन कर दिया, ग्लीमिंग चमकता हुआ। तो जो सिल्वर वेयर था, जो सिल्वर की जो क्रॉकरी थी, जो सिल्वर चांदी का जो सामान था, वो ऐसा लग रहा था कि वो टार्निश हो गया है, वो क्या हो गया है, स्पॉइल हो गया है, वो काला पड़ गया है। कब? जब उसको बाहर बारिश में छोड़ दिया गया। क्या है ये, वर्ब की थर्ड फॉर्म है, वर्ब की थर्ड फॉर्म है तो एडजेक्टिव की तरह भी यूज की जा सकती है। अच्छा, एक ना कलंकित वर्ड से ही एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है जो एग्जाम में आता है, जिसको बोलते हैं स्टिग्मा। एक सॉन्ग था, इश्क काजल है पिया कलंक नहीं है, ऐसा कोई सॉन्ग था, मुझे याद नहीं आ रहा एग्जैक्ट। तो स्टिग्मा, स्टिग्मा का मतलब क्या होता है, कोई चीज जिसको कलंक की तरह देखा जाता है, जिसको सोसाइटी गलत मानती है, उसको क्या बोलते हैं, स्टिग्मा। ये इसका नाउन फॉर्म होता है और इसका एडजेक्टिव नहीं वर्ब फॉर्म होता है स्टिग्मेटाइज करना। तो अगर किसी को स्टिग्मेटाइज किया जा रहा है, इसका मतलब क्या है, उसको कलंकित किया जा रहा है।
अगले वर्ड पे आते हैं इनग्लोरियस। लास्ट में ओ यू एस लग रहा है, पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? एडजेक्टिव हो गया। इनग्लोरियस, ग्लोरियस वर्ड का ही एंटोनिम है ये। ग्लोरियस का मीनिंग क्या होता है? कोई चीज़ जो बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही तारीफ के लायक है, बहुत ही बहुत ही रिस्पेक्टफुल, मतलब रिस्पेक्ट के लायक है, उसको क्या बोलते हैं? ग्लोरियस। ग्लोरियस का एंटोनिम हो गया इनग्लोरियस, क्योंकि इन प्रीफिक्स लग गया, इनका मीनिंग है नो। तो कोई चीज़ जो लज्जाजनक है, मतलब जिसको आप ऑनर नहीं करोगे, जिसको आप रिस्पेक्ट नहीं करोगे, जिसके पास कोई फेम नहीं होगा, कोई पॉपुलैरिटी नहीं होगी, ह्यूमिलिएटिंग है। ह्यूमिलिएटिंग का मतलब क्या होता है? बहुत ही एम्बैरेसिंग है। डेस्पिकेबल, डेस्पिकेबल मीन्स लोग उससे नफरत करेंगे। अनवर्दी है, इनफेमस, गलत चीज के लिए फेमस है। इग्नोमिनियस मीन्स लोग उसको क्या करेंगे, उसके नेगेटिव होंगे, बहुत ही नेगेटिव वर्ड है। एंटोनिम्स एस्टीम्ड है, रिस्पेक्टेबल है, एडमायरेबल है, तारीफ के काबिल है, नोबल है, बढ़िया है, रेप्यूटेबल है। तो उसका जो बहुत ही इनग्लोरियस बिहेवियर था, बहुत ही नफरत के लायक जो उसका बिहेवियर था सेरेमनी में, इसकी वजह से उसकी फैमिली को शर्मिंदा होना पड़ा, उसकी फैमिली एम्बेरस हो गई। अगला वर्ड है प्रोब। ये जो प्रोब वर्ड है ना, इसको नाउन की तरह भी यूज करते हैं और इसको वर्ब की तरह भी यूज करते हैं। प्रोब का मतलब क्या होता है? जांच या जांच करना। तो अगर आप किसी चीज को इन्वेस्टिगेट कर रहे हो, that means आप उसको प्रोब कर रहे हो, कोई जांच हो रही है, इसका मतलब प्रोब हो रहा है। एग्जामिन करना, इंटेरोगेट करना, स्क्रूटनाइज करना, डेल्व करना मीन्स उस चीज की डिटेल्स निकालने की कोशिश करना। अच्छा, एक चीज हमेशा याद रखना, डेल्व के साथ जो प्रेपोजिशन आता है ना, वो इनटू आता है। You delve into something, इसका मतलब क्या है? आप उसकी गहराइयों में चले गए। एंटोनिम्स इग्नोर कर दिया भाई, ओवरलुक कर दिया, अवॉइड कर दिया, शन मीन्स अवॉइड कर दिया, शन के ऊपर डबल स्टार मार्क करो, मतलब आपने इग्नोर कर दिया। अच्छा, ओवरलुक के दो मतलब होते हैं। एक तो ओवरलुक का मतलब क्या होता है, आपने उसको इग्नोर कर दिया। दूसरा ओवरलुक का मतलब होता है कि आप उस चीज के ऊपर उससे ऊपर से नजर रख रहे हो। ये है एक वहां पे एक स्टेडियम में एक बालकनी थी जो ओवरलुक कर रही थी स्टेज को, तो इसका मतलब क्या, ऊपर से देख रहे थे आप स्टेज को, वो भी ओवरलुक होता है नाम से, ओवरलुक, ऊपर से देखना। तो जर्नलिस्ट ने पॉलिटिशियन से पूछताछ करी, किसको लेके, उनके कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स को लेके जर्नलिस्ट ने पॉलिटिशियन से पूछताछ करी। एक्शन की बात कर रहे थे तो वर्ब तो था ही। अगला वर्ड इंसिनरेटेड। इंसिनरेटेड वर्ड का मीनिंग क्या होता है? आपने किसी चीज को क्या कर दिया, जला दिया। तो अगर आपने किसी को जला दिया that means क्या किया, इंसिनरेट किया। The process of some burning something to ashes. अब इसके ना कुछ कुछ वर्ड्स हैं, ये बहुत ध्यान से रखना। एक तो ये हो गया इंसिनरेशन। इंसिनरेशन का मतलब क्या हो गया? इंसिनरेशन का मतलब हो गया जलाना। और ये जो डेफिनेशन है ना, ये इंसिनरेशन की है कि इंसिनरेशन क्या होता है, प्रोसेस होता है किसी चीज को जलाने। एक वर्ड होता है इनकार्सरेशन।
इनकार्सरेशन इसका मतलब क्या होता है? किसी को जेल में डाल देना। The act of putting someone in jail, the act of imprisonment भी कह सकते हैं इसको, मतलब किसी को जेल में डाल देना। एक और वर्ड होता है इनकारनेशन। इनकारनेशन क्या होता है? इनकारनेशन होता है किसी का अवतार लेना, उसको क्या बोलते हैं? इनकारनेशन। इसमें रूट वर्ड क्या है? कार्न। कार्न रूट वर्ड का मीनिंग होता है बॉडी या फिर फ्लैश। तो जैसे कृष्ण जी ने किसी का अवतार लिया तो वो क्या हो गया? दैट इज इनकारनेशन, मीन्स किसी का अवतार लेना। कोई परेशानी किसी को? तीनों वर्ड्स क्लियर है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स है। इनकार्सरेशन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए, तो कंबस्ट कर दिया, जला दिया, चार्ज कर दिया, जला दिया, स्कॉर्च कर दिया, वेपोराइज कर दिया, मीन्स जला दिया। एंटोनिम्स प्रिजर्व, बचा के रखा, सैल्वेज किया, सेफ गार्ड किया, रेस्क्यू किया, मतलब आपने उस चीज को क्या किया? बचा के रखा, उसको जलाया नहीं। तो जो ओल्ड पेपर्स थे, जो पुरानी रद्दी थी, उसको जला दिया गया जिससे कि जगह बने न्यू फाइल्स के लिए। अच्छा, ये जो रूम वर्ड है ना, ये हमेशा याद रखना है, बहुत बार एडुकेशन के क्वेश्चंस में भी आता है। रूम वर्ड का मीनिंग क्या होता है? रूम वर्ड का मीनिंग, एक तो रूम होता है जिस रूम में आप रहते हो, एक दूसरा रूम का मीनिंग होता है स्पेस। जगह को क्या बोलते हैं? स्पेस कहते हैं, जगह को प्लेस नहीं कहते। अगर किसी की चीज़ की मैं जगह बनाने की बात हो रही है तो। अगला वर्ड है प्यूटेटिव। लास्ट में आई वी ई लग रहा है तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? Noun. Sorry, part of speech क्या हो गया? लास्ट में आई वी लग रहा है तो एडजेक्टिव। अच्छा, इसका पार्ट ऑफ स्पीच क्या था? एक्शन की बात हो रही थी तो ये वर्ब था। तो प्यूटेटिव क्या होता है? जिसको सब लोग मान लेते हैं सच, कि भाई चलो ठीक है ये सच है। बिलीव्ड, परपोर्टेड, एपरेंट, प्रिज्यूम्ड, इसका मतलब आप ऐसा मान रहे हो कि वो चीज़ क्या है, वो चीज़ सच है, तो उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं प्यूटेटिव। चलो अगला शब्द, इसके एंटोनिम्स पे आ जाते हैं। एंटोनिम्स क्या है? ये ना कुछ गड़बड़ है, बस सर्टेन आएगा। सर्टेन मीन्स माना नहीं है, है ही वो ट्रू, वेरीफाइड है, फैक्चुअल है, एविडेंट है, क्लियर है, प्रूवन है, मतलब मानने की जरूरत नहीं थी, वो सच में था ही। तो जो प्यूटेटिव विनर था, जिसको लोग मान रहे थे कि वो विनर था कंपटीशन का, बाद में उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। किस चीज की वजह से डिस्क्वालीफाई कर दिया गया? क्योंकि उसने चीटिंग की थी। अगला वर्ड है ट्रांसग्रेस, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है, जितने स्टार मार्क करने हैं कर लो। ट्रांसग्रेस वर्ड का मीनिंग होता है आपने कोई रूल को तोड़ दिया। इसका मतलब आपने क्या किया? ट्रांसग्रेस कर दिया, वायलेट कर दिया, उल्लंघन कर दिया, रूल को तोड़ दिया, ओवरस्टेप कर दिया, डिसोबे कर दिया, कॉन्ट्रावीन कर दिया, इन्फ्रिंज कर दिया। सबका मीनिंग क्या है? आपने रूल तोड़ दिया। एंटोनिम्स क्या हो गया? आप ओबे कर रहे हो, कंप्लाई फॉलो कर रहे हो, एडहियर कर रहे हो। एडहियर के साथ क्या लगाते हैं? To, T O to, you adhere to something.
You stick to something मतलब आप किसी रूल को फॉलो कर रहे हो। तो उसको बहुत ही खराब लगा किस चीज़ के लिए, क्योंकि उसने अपने फ्रेंड के ट्रस्ट को तोड़ दिया कैसे, उनका सीक्रेट शेयर करके। एक्शन की बात कर रहे थे, पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया, वर्ब। इसका नाउन फॉर्म क्या होता है, नाउन फॉर्म इज ट्रांसग्रेशन। चलो ट्रांसग्रेशन का मीनिंग है रूल तोड़ना। दो वर्ड्स और होते हैं, एक होता है इनग्रेस। इनग्रेस वर्ड का मीनिंग क्या होता है, आपने कहीं पे एंट्री ले ली तो वो क्या हो गया, इनग्रेस। नाम से ही समझ में आ रहा है, I N, I N का मीनिंग क्या है, इन। ऐसे दूसरा वर्ड होता है एग्रेस, इसका मीनिंग क्या हो जाता है, एग्जिट। ये एंट्री है, ये एग्जिट है, और ये क्या है, ये वायलेशन है, रूल को तोड़ना है। इन दोनों को नाउन की तरह भी यूज करते हैं और वर्ब की तरह भी यूज करते हैं, दोनों तरीके से यूज करते हैं। नेक्स्ट इज ओनरस। लास्ट में ओ यू एस लग रहा है, एडजेक्टिव है। ओनरस मीन्स कोई ऐसी चीज जो उसको झेलना बहुत ही मुश्किल हो, मतलब वो चीज जो आपको परेशान करे, आपसे बहुत सारी मेहनत करवा दे, उसको क्या बोलते हैं, ओनरस, कष्टदायक। Something that is difficult to bear, burdensome है, आर्डुअस पे डबल स्टार मार्क करना, बहुत ज़्यादा मेहनत वाली चीज़ है, बोरिंग है, लेबोरियस है। एंटोनिम्स एफर्टलेस है, कोई एफर्ट्स ही नहीं लग रही, फिसाइल है, बहुत आसान है, ईजी है, ब्रीजी है। तो बच्चे को जो असाइनमेंट था वो बहुत ज़्यादा बर्डनसम लग रहा था, क्यों? क्योंकि वो बहुत कॉम्प्लेक्स था। कुछ इडियम्स पे आते हैं। पहला है make gains out of something. इसका मतलब है आप किसी चीज़ से फ़ायदा उठा रहे हो, कोई सिचुएशन से आप क्या कर रहे हो, फ़ायदा निकाल रहे हो। That is what make gains out of something. Blunt the edge, धार थी चाकू की, चाकू की धार को आपने ब्लंट कर दिया, ऐसा हो गया चाकू, तो क्या अब इस चाकू से किसी चीज़ को काटा जा सकता है? नहीं। तो ब्लंट द एज का मतलब क्या होता है, धार को ख़त्म कर देना, मतलब किसी चीज़ की इफेक्टिवनेस को ख़त्म कर दिया, कोई चीज़ का यूज़ ही ख़त्म कर दिया। Take it with a grain of salt, मतलब डाउट के साथ लेना। आप, मैं उसकी बात को, वो कह रहा है that he has cleared the banking exam within 30 days of preparation, but I take his statement with a grain of salt. मतलब मुझे उसके ऊपर डाउट है, वो सच नहीं बोल रहा है। स्केप्टिकल होना, कॉशियस होना, डाउटफुल होना किसी को लेके, that is you take something with a grain of salt. Blow over, कोई चीज़ ब्लो ओवर हो गई है, इसका मतलब क्या है, वो चीज़ अब आपको प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करेगी, वहां से वो जा चुकी है। क्लैंप डाउन, किसी चीज़ को रोकने के लिए आप बहुत स्ट्रिक्ट कदम उठा रहे हो, that means आप क्या कर रहे हो, या क्लैंपिंग डाउन या क्लैंपिंग इट डाउन, मतलब किसी चीज़ को कंट्रोल करने के लिए स्ट्रिक्ट कदम उठाना। एक और होता है crack down. Government should crack down on someone, तो क्रैक डाउन का मतलब भी यही होता है, to take strict measures to control something. आप क्या कर रहे हो, बहुत स्ट्रिक्ट स्टेप्स उठा रहे हो किसी को कंट्रोल करने के लिए। दोनों का मीनिंग सेम होता है।